आपका बेलकम है चैप्टर फोर्थ कोईड़क एक्वेशन निव एंसी आइटी से है क्लास 10 कुशन नमबर फ़स्ट फैंट रूट्स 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 को जीरोस भी बोलते हैं मतलब एक्स की वैल्यू निकालो और अब वाई में है तो य की वैल्यू निकालेंगे एक्स मे हाइस पावर तु है तो इसको काड़े के इक्वेशन बोलेंगे मिडल टर्म कितनी है आपकी सेविन तो समचाईए सेविन प्रोडेट कितना चैए जो एक्स स्कूर्थ का कॉपी सेंट है उसे और लास्ट का जो है आपका कंस्टें टर्म उनको मल्ठिप्लाई कर लो उतना ह multiply के आ गया 3 ऐसे ही root 5 का root 5 से multiply होगा तो 5 pair बन के बाहर आ जाएंगे तो यह आ जाएगा यह तो fundamental आपका step तो यहाँ पर हम इसे तोड़ लेंगे तो root 2 x square 7 x है तो 7 x को हम क्या लिख देंगे तो 7 x को आप यहाँ पर जैसे 10 है तो 10 के factors बना दो तो 10 के prime factors बना दो 2 5 जा 10 तो दो number बन गए 2 and 5 तो हम यहाँ पर क्या लिख सकते हैं 7 x को क्या लिख सकते हैं 2 x plus 5 x 2 x और 5 x मिल करके 7 x बन गया 2 x 5 का product 10 आ गया अब हमने 7 x को middle term को split कर दिया 2 x plus 5 x आ गया और 5 root 2 हम as it is यहाँ पर लिख देंगे तो अब आपके पास 1 2 3 terms से अब 1 2 3 4 terms आ गए क्योंकि middle term दो parts में divide हो गई अब हम common लेंगे तो common लेने हैं तो दिहां से देखना जैसे यह 2 है तो 2 को अपने मन में क्या माल लो 2 को आप root 2 into root 2 लिख सकते हैं मतलब 2 के अंदर क्या है root 2 छिपा हुआ है 2 को root 2 into root 2 लिख सकते हैं समझने के लिए अब ऐसे ही 5 को यहाँ से अब यहाँ से देखिए इसमें से root 2 common ले लिजी root 2 common आ गया और एक root 2 यह चला जाएगा X common आ गया तो root 2 चला गया X चला गया इस term में से तो यहां से X बचया यहां plus agitives आ गया 2 है तो 2 को root 2 into root 2 लिखा था तो यहां से अब root 2 बाहर चला गया तो एक root 2 बचेगा X agitives बाहर चला गया अब plus 5 अब इन दोनों में 5 देख रहा है 5 common ले लिजिए तो यहां से X बचेगा plus 5 चला गया तो यहां से root 2 बचेगा इस उकल टू 0 बचेगा अगर आपकी working सही है तो आपके यह दोनों terms equal आएंगे यह दोनों terms equal आएंगे और इसमें कोई mistake नहीं होना चाहिए X plus root 2 X plus root 2 से हम आ गये क्योंकि आपकी working सही है अब इस term में से X plus root 2 common दिख रहा है तो यहां से क्या बचेगा root यहां से आपका root 2 X बचेगा और X plus root 2 इसमें से common चला गया तो यहां से 5 बचेगा इस equal to 0 अब हमारा कौन सा step से product of two numbers product of two factors इस equal to 0 है तो इसमें से X plus root 2 0 होगा या फिर आपका root 2 X plus 5 is equal to 0 या यह factor 0 होगा या यह factor 0 होगा जब यह factor 0 होगा तो plus root 2 को इधर ले जाओ तो minus root 2 आ जाएगा root 2 X 5 को इधर ले जाओ negative आ गया अब यह number यहां पर multiply हो रहा है तो यहां पर divide हो जाएगा minus 5 upon root 2 तो यह आपका rationalizing भी कर सकते हो या इतना छोड़ सकते हो तो यह दो आपके answer आ गए अब इसी question को हम दूसरे method से कर रहे हैं दूसरा method है आपका second method तो second method हम इसे apply करेंगे second method में equation तो वही होगी root 2 X square plus 7 X plus 5 root 2 is equal to 0 एक quadratic equation A X square plus B X plus C is equal to 0 होता है इसके roots roots का मतलब 0s 0s का मतलब X की value Y है तो Y की value तो D discriminant नकाल देंगे तो B square minus 4 A C होता है और X is equal to formula होता है minus B plus minus root D all over 2 A इसको quadratic formula बोलते हैं स्री धाराचार formula बोलते हैं धाराचार एक mathematician Indian थे उन्होंने इसे formula को दिया तो यहाँ पर X square का जो coefficient होता है उसको हम क्या बोल देते हैं A X square हटा दो root 2 अब यहाँ पर X का coefficient है B वो 7 है plus होता है तो plus minus होता है तो minus और C की आ है 5 root 2 negative है तो negative ले लेंगे positive है तो positive ले लेंगे अब हम इसमें D निकालेंगे तो D discriminant होता है B square minus 4 A C आएगा B की जगे यहाँ पर 7 है तो 7 का square minus 4 A की जगे यहाँ पर root 2 है और C की जगे 5 root 2 है तो अब यहाँ पर D is equal to 7 का square क्या आएगा 49 आएगा minus बिना root वाला बिना root वाले से multiply हो जाएगा 4 5 जा हो जाएगा 20 root 2 का root 2 से multiply हो तो root हट जाएगा 2 आजाएगा तो यहाँ पर 49 minus 40 is equal to 9 आगया अब formula लिख दीजिए X is equal to minus B plus minus root D upon 2 A यह हमने formula लिख दिया minus B की value कितनी है 7 लिख दीजिए plus minus root D, D के अंदर के आएगा 9 तो यहाँ 2 A की value कितनी है root 2 तो यहाँ पर X is equal to minus 7 plus minus square root of 9 9 का जो square root निकालेंगे तो 3 into 3 लिख देंगे तो 3 का pair आगया तो 3 लिख देंगे square root of 9 क्या होगा 3 होगा तो 3 लिख दिया हमने यहाँ पर और 2 root 2 तो अब यहाँ पर एक बार positive sign लेंगे मतलब X is equal to यह आपका minus 7 है single number है single sign है तो यह minus रहेगा यह double में से एक बार plus ले लिजिए तो plus और 2 root 2 यह आ गया अब minus 7 और plus 3 minus का 4 और 2 root 2 यहाँ से 2 से कट जाएगा तो 2 2 या 4 minus 2 upon root 2 minus 2 upon root 2 अगर आपको answer मिलाना है कि पहले जैसा answer नहीं मिल रहा है तो आप इस से rationalizing कर दोगे rationalizing में क्या होगा root 2 का उपर और root 2 का नीचे multiply कर देंगे तो यहाँ से क्या आ जाएगा minus 2 root 2 root 2 का root 2 से multiply 2 2 से 2 कट गया minus root 2 यह आपका answer मिल गया यह answer मिल गया पहले बाले से यह क्या आ गया minus minus root 2 आ गया अब एक बार minus value लेंगे तो x is equal to x is equal to minus 7 as it is आएगा यहाँ पर minus ले लेंगे plus की जगे तो minus 3 और यह 2 root 2 आ जाएगा तो यहाँ से आपका minus 7 minus 3 minus 10 और यह 2 root 2 आ जाएगा 2 से यह कट गया तो 5 minus 5 upon root 2 यह same answer मिल गया यह दूसरी method है quadratic equation का quadratic formula से zeros मिकाल लें answer आपके same आएगे तो आप कोई भी method apply कर सकते हैं अगर special उसमें mention नहीं है तो इसमें factors नहीं करने पड़ते हैं direct निकलाते हैं अगर आप से factors निकलते हैं तो आप इस method से कर सकते हैं अब हम fourth part करेंगे question number first का आप fourth part करेंगे find the roots zeros by factorization method 2x square minus x plus 1 upon 8 बस इसमें थोड़ा difference है difference क्या है कि यह rational number है तो यह upon में है तो हम इसका क्या करेंगे यहाँ पर हम LCM ले लेंगे इसका 8 LCM आ जाएगा 8 का 2 से multiply होगा तो 16x square 8 का यहाँ से x से होगा तो minus 8x आ जाएगा 8 से 8 कट जाएगा plus 1 is equal to 0 अब हम इसका cross multiply करेंगे 8 का 0 से multiply हो जाएगा 16x square minus 8x plus 1 is equal to 0 हो जाएगा 8 का multiply 0 से होगया cross multiply होगया अब यह periodic equation बन गई upon में कोई number नहीं है तो अब हम middle term तोड़ेंगे तो हमें sum कितना चाहिए जो x का coefficient है वो हमारा sum बनता है तो minus 8 product क्या होता है x square का coefficient ले लो और इसे जो आपका constant term है उससे multiply कर तो bis sign दोनो positive है तो यह 16 अब हम इसको sum चाहिए negative और positive में चाहिए product तो दोनो number negative होंगे और दोनो negative होंगे add हो करके minus 8x आना चाहिए product उनका 16 आना चाहिए तो हम 16 के यह factors कर सकते हैं तो 2, 8 जा 16 तो यहाँ पर आपका 2, 4 जा 8 तो यहाँ पर 2, 2 जा 4 इसे combine कर लो 4 and 4 4 and 4 तो 4 and 4 ले लो अब इसमें sign लगाना है तो minus 4 और minus 4 minus 8 आ जाएगा तो sum आ गया minus 8 minus 4 into minus 4 करोगे इनका जो product आएगा तो वो product automatically क्या आ जाएगा positive आ जाएगा तो हमें 16 x square as it is लिख देना है minus 8 x minus 8 x है तो minus 8 x को हमने अभी factors बनाए minus 4 x minus 4 x plus 1 is equal to 0 minus 4 x minus 4 x क्या बन जाएगा minus 8 x minus 4 का minus 4 से multiply करोगे तो 16 तो हमारा क्या condition है sum minus 8 आ गया product 16 आ गया अब इसमें से आप 4 x कोमन ले जिए दोको 16 में क्या है 4 छिपा हुआ है 16 क्या है 4 into 4 तो 4 common आ गया x भी common आ गया तो 4 4 जाए 16 एक 4 बचेगा एक 4 चला गया एक x बचेगा minus 4 x चला गया तो बन तो बन तो सबका coefficient होता है जैसे 4 x है तो इसको 4 x into 1 लिख दो 4 x चला गया तो बन तो बचेगा आपका अब यहाँ पर आगे minus है तो हमेशा minus common लो और कुछ common है नहीं इसमें तो बन common ले लो तो यहाँ 4 x बचेगा जब minus का number बाहर जाता है तो sign बदल देता है तो plus से negative यह बन का बन रहेगा बन तो सम्में से common है कोई उसमें से दिक्कित नहीं है जैसे 4 x है तो 4 x को आभी हमने बोला न 4 x into 1 लिख दो 4 x चला जागा है तो बन बचेगा तो यहाँ पर 1 common लिया है क्या common लिया है बन जैसे 4 x को 4 x into 1 लिख दिया और 1 को क्या लिख दिया 1 into 1 तो इसमें से 1 common है तो 1 common लेने से कोई number change नहीं होता वो एजट इस रहेगा 4 x minus 1 बस से minus common लिया है तो यहाँ sign बदल जाएंगे अंदर तो यह positive 4 x यह negative हो जाएगा प्लस से अब 4 x minus 1 4 x minus 1 यह दोनों same terms आ रहे हैं अगर आपकी working सही है तो यह दोनों factor same आएंगे अब इस factor को 4 x minus 1 को common ले लो यहाँ से क्या बचेगा 4 x और यहाँ से minus 1 is equal to 0 product of two factors यह product of two numbers 0 होता है तो उनमें से पहला 1 0 होगा कोईन कोई यह तो 4 x minus 1 यह 0 होगा यह 0 दोनों same factors आ रहे हैं तो इसका मतलब क्या है x की value दोनों same आएंगे तो 4 x is equal to 1 आ जाएगा यहाँ से 4 x is equal to minus 1 इधर गया positive minus 1 गया तो यह दर positive हो जाएगा 1 तो x is equal to 4 यहाँ आ गया 1 upon 4 यहाँ multiply हो रहा है तो यहाँ divide हो जाएगा यहाँ multiply हो रहा है यहाँ divide हो जाएगा यह आपके दोनों equal roots आ गये अब यह आपका हो गया factorization method अब इसी question को हमने second method देखना है second method में हम क्या करेंगे जो second method है आपका second method में आपका आपने solve कर लिया था solve करने के बाद जो equation आई थी उसे लिख लो यहाँ पर 16 x square minus 8 x plus 1 is equal to 0 यह हमने solve करके इतना unsimple form में हमने बना लिया था तो यहाँ पर x square का जो coefficient होता है उसे हम यह लिखते हैं और x का coefficient होता है उसे b लिखते हैं with sign minus 8 negative है तो c क्या होता है constant term अब a x square plus b x plus c is equal to 0 general form of quadratic equation है यहाँ discriminant d निकालते हैं b square minus 4ac d कितना आएगा b square minus 4ac b कितना है minus 8 minus 8 का all square minus 4 a कितना है 16 c कितना है 1 a की value 16 c की value minus 8 का हम करेंगे all square तो minus का करेंगे तो positive हो जाएगा 64 8 8 जा 64 minus 64 64 64 का बंद से 64 d जुकल टू कितना आगया 0 जब भी d 0 आता है तो equal roots आते है equal real roots आते हैं यह हम आगे बताएंगे आपको तो अभी देखो कैसे आते हैं अब formula लगा दो x is equal to minus b plus minus root d upon 2a तो यहाँ पर minus b की value रख दो minus 8 plus minus root d d कितना आगया 0 upon 2a a की value 16 तो यहाँ पर minus 8 plus minus square root of 0 बिल भी 0 upon 32 तो अब यहाँ पर positive sign लो positive sign लेंगे तो minus 8 और यहाँ पर minus minus यहाँ plus हो जाएगा तो यहाँ पर positive 8 रहेगा यहाँ पर positive 8 रहेगा plus sign लोगे तो plus 0 upon 32 8 plus 0 8 होगा तो यहाँ पर 32 अभी कट जाएगा 8 बन जा 8 8 फोर जा 32 1 upon 4 answer आ गया minus value लो तो यहाँ पर जब minus value लेंगे तो x is equal to 8 minus 0 upon 32 plus और minus 2 है न एक बार plus 0 लेंगे एक बार minus 0 लेंगे तो 8 minus 0 8 होगा 32 8 बन जा 8 एट फोर जा 34 बन अपोन 4 तो हमने क्या देखा x की value यहाँ पर भी और x की value factorization method दोनों से x कितना आया 1 upon 4 तो दोनों से 1 upon 4 आया तो इसका मतलब यह है कि आप कोई भी method apply करो answer same आएगा तो answer same आ गया I hope यह आपको समझ में आया होगा इस वीडियो में आपका 4th part भी हो गया अब हम 5th part नेक्ट वीडियो में करेंगे आप हमारे वीडियो को watch करें, like करें, share करें चैनल को subscribe जरूर करें क्योंकि हम आपको आगे वीडियो बना के भेजते रहेंगे आप subscribe करते रहो Thanks God